दोस्तों हमारे पास यहाँ पे एक list है ठीक है अब इस list में name दिए गये हैं इन name के पिछे सभी name के पिछे कुमार लगा करके यहाँ पे B column में लेके आना है और एक सर्त है यह है कि कहीं भी कुमार लिखना नहीं है किसी सेल में और यहां पे किसी फर्मूले का यूज भी नहीं करना है तो आप कैसे करेंगे इससे बहुत है सिंपल है आएए बता देता हूं इककवल प्रेस करेंगे और इस नेम कलिक कर देंगे जो चुछ और प इत पहला